प्राचीन पीपल का पेड़ धरासा ही हो गया जो मंगल वाल की सुवय अचानक खड़ा हो गया जिससे छेत्र में संसिनी पहल गई लोग इसे दैविद चमतकार मान कर पुझा अर्चना और पविक्रमा कर दर्शन कर रहे हैं छपारा सरपंच गुविन सिंग ठाकूर ने बताया कि छपारा में इस्तित स्री माता रानी दरवार के परिशर में प्राचीन पीपल का पेड़ खड़ा हुआ था जो दो माहपूर तेज आधी तुपान में धरासाही हुए था जिससे देव इस्तन की बॉन्डरी वाल च्छतिर रस्त हो गई थी लेकिन आजू बाजू वाले माकान सुरचित बच गए थी ग्रामीडों ने धरासाही पीपल की साखाओं को पकाट दिया था केवल पेड़ का तना ही सेज बचा हुआ था तेज आवाज के साथ खड़ा हुआ पेड़ प्रत्यक्षिदर्शी वाहित खान बताते हैं कि मंगलवाज की सुवए साड़े शे बचेज आवाज के साथ पुछ सेकंडों में पीपल का तना खड़ा हुआ गया जिसकी जड़े जमीन में विवस्तित जम दें मंदिर के समील बीडी बना रही एक मुस्लिम महिला ने बताया कि देवस्तित के पास कुछ सेकंड के लिए तेज हवा चली और पीपल का पेड़ खड़ा हो गया जिसके बाद हवा चानग बंद हो गई जिसको देखकर लोग अचंबीत होकर रहे ले पीपल के नीचे विराजी हैं देवी मा मूरत सिंग विसकरमा, सुर्वेंद सिंग ठाकुर और कल्यार सिंग ठाकुर ने बताया कि प्राचीन पीपल के नीचे जगत जने नीमा, बिजासन और भगवान सिवसंकर का सिवडि मिराजमान है पेड़ धरा साई हो जाने के बावजूद भी सुरचित थे सरदालों का मानना है कि देविद चमतकार से ही पीपल का पेड़ ने खड़ा हुआ है और अब वह पेड़ हरा भरा होगा ऐसा लोगों का मानना है जो जिशा से आसीज सहेली की दुखोर पुराना इस्तान है बहुत पुराना इस्तान है यहां बहुत पुराना पेड़ खड़ा था पीपल का पीपल का खड़ा था वो खड़ गया था तो आपसे आप आज कुद्रती खड़ा हुगया आपने खुद देखा है हमारे सामने खड़ा हुआ है विल्गुल एक मिनत में हमने एक बात भी ने कर पाई तो खड़ा हुगया आपने क्या देखा मैंने देखा हवा तूफान में पीपल का पीड बहुत पुराना था वह अचानक हवा में गिर गिया दू मेंने पेले और जुरगा जी का मंदर तो जुरगा जी की मूर्डियों है संका जी की मूर्डियों । बहुत प्रानी ब्राचिन Brus बहुत समाज की है प्राचीन मंदर सा और यहां पर पीपल का पेड़ जिसे लख्खा पीपल बोलते हैं लख्खा पीपल था और वो अचानक गिर गया माने जो उस दिन आंधी और ओले आए उस दिन गिर गया फिर इसके बाद में ये पीपल आप से आप खड़ा हो प्राचीन में जोय को काफ़ा जो में मट्टी कर भराद नहीं फिर चानक गि अं सिपविपल को पेला जो इशाना ंप होघ कि एजम확 और वाई हो अवारम, मेनग तो मोरेते हैं धृस्तर हम लगा तो करभी वा एठाएक कुश में आओ? अवी कि कारवेडी